जय हिंद। Evexia Lifecare के Q4 का रिजल्ट आ चुका है, तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि रिजल्ट कैसा आया है और अब इस रिजल्ट का इस कंपनी के शेयर प्राइस पर क्या असर पड़ेगा, शेयर प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। इन सभी मुद्दों पर इस वीडियो में आसान भाषा में बात होगी कि आगे की आपकी स्ट्रेटजी अब क्या होनी चाहिए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, हम लोग जानते हैं कि Evexia Lifecare को पहले केबी टेक्नोलॉजी के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब उसका नाम बदलकर Evexia Lifecare कर दिया गया है। हालांकि यह कंपनी टेक्नोलॉजी से नहीं जुड़ी हुई है, इसका बिजनेस है ट्रेडिंग का। बेसिकली यह केमिकल प्रोडक्ट और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट में ट्रेडिंग करती है और उससे रेवेन्यू जनरेट करती है। मार्केट कैप है 233 करोड़ रुपया। देखिए, अनुमान था कि इस साल के लास्ट तक इसका मार्केट कैप बढ़कर 250 करोड़ के आसपास हो जाएगा, लेकिन फिलहाल जो नतीजे निकलकर सामने आ रहे हैं उससे थोड़ा यह जो आंकड़ा 250 का रखा गया था वहां तक पहुंचना इसका मुश्किल लग रहा है। समझेंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जो मीटिंग हुई थी 12 अप्रैल को ही हुई है और इसी मीटिंग में कंपनी ने अपने Q4 के रिजल्ट जारी किए हैं। तो हम लोग अभी सीधे चलते हैं Q4 के रिजल्ट पर। देखिए, जब भी कोई कंपनी अपना क्वार्टरली रिजल्ट जारी करती है तो रिजल्ट दो तरीके से जारी किए जाते हैं, एक स्टैंडअलोन डाटा अलग होता है और एक कंसोलिडेशन डाटा अलग होता है। इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाकर अपने प्लेलिस्ट के शेयर मार्केट वाले फोल्डर में डाला हुआ है, अगर आप देखना चाहें तो उसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं यहाँ बता देता हूँ कि स्टैंडअलोन डाटा वो होता है जो उस कंपनी का जो मेन बिजनेस होता है उसका जो हिसाब किताब होता है उसको स्टैंडअलोन डाटा कहते हैं, और जो मेन बिजनेस के अलावा बहुत सारे कंपनियों के बिजनेस होते हैं उसके डाटा को हम लोग कंसोलिडेशन डाटा कहते हैं। तो इसमें हम लोग स्टैंडअलोन डाटा यानी कि कंपनी का जो मेन बिजनेस है उसका अलग देखेंगे और जो कंसोलिडेशन बिजनेस है उसका डाटा अलग देखेंगे। पहले हम लोग स्टैंडअलोन डाटा की बात करते हैं। तो देखिए, स्टैंडअलोन डाटा में कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे लाख में है बेसिकली सारे डाटा। Q4 में बढ़कर 1942 लाख का हो गया, जो Q3 में 1234 लाख का था। तथा अगर पिछले साल के Q4 result के हिसाब से देखें तो पिछले साल इसका रेवेन्यू हुआ था 8818 लाख का, यानी कि सालाना स्तर पर देखें तो रेवेन्यू में थोड़ा सा गिरावट आया है, थोड़ा सा नहीं बहुत ही गिरावट आया है। हालांकि क्वार्टरली स्तर पर रेवेन्यू अभी थोड़ा सा बढ़ा ही है। और अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, इसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं, तो देखेंगे Q4 में यह प्रॉफिट नहीं हुआ, लॉस हो गया है, -19 लाख का लगभग लॉस हुआ है, जबकि Q3 में यह प्रॉफिट में था 34,23,000 का। और पिछले साल के मुकाबले देखें तो पिछले साल Q4 का रिजल्ट आया था उसमें काफ़ी अच्छा खासा कंपनी को प्रॉफिट हुआ था 44,18,000 का। तो सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी के प्रॉफिट में ज़बरदस्त गिरावट हुआ है। अगर अर्निंग पर शेयर देखें तो अर्निंग पर शेयर में भी गिरावट हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी पिछले क्वार्टर और उसके पिछले साल के जो Q4 का रिजल्ट आया था उसमें ज़्यादा बेहतर था। अब अगर कंसोलिडेशन डाटा को देखें तो कंसोलिडेशन डाटा में देखेंगे कंपनी का रेवेन्यू Q4 में बढ़कर 2001 लाख का हुआ है, जबकि Q3 में सिर्फ यह 1243 लाख का था। यानी कि क्वार्टरली स्तर पर तो रेवेन्यू बढ़ा है, जबकि आप सालाना स्तर पर देखेंगे तो कम हुआ है, क्योंकि पिछले साल के जो Q4 का रिजल्ट आए थे उसमें जो कंसोलिडेशन डाटा था उसका रेवेन्यू था 8824 लाख का। देखिए, कंसोलिडेशन डाटा और स्टैंडअलोन डाटा में कोई ज़्यादा का फर्क नहीं होता है। और अगर एक्सपेंसेस यानी कि खर्चे की बात करें तो Q4 में इसको 1935 लाख का कंपनी ने अपने बिजनेस पर खर्च किया है, जबकि Q3 में 1188 लाख ही खर्च किया था। और ये खर्चा पिछले साल के Q4 के रिजल्ट के मुकाबले काफ़ी कम है, जबकि पिछले साल के जो Q4 के रिजल्ट आए थे उसमें कंपनी को रेवेन्यू भी अच्छा खासा बढ़ा था, तो कंपनी ने अपना खर्चा भी काफ़ी अच्छा खासा बढ़ाया था।
अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो देखिए इसमें भी लॉस हो गया है, कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ है, जबकि क्वार्टर 3 में यह प्रॉफिट 41,47,000 का हुआ था। और अगर पिछले साल के क्वार्टर 4 के रिजल्ट की बात करें तो उसमें 40,56,000 का इसको शुद्ध प्रॉफिट हुआ था। अगर अर्निंग पर शेयर देखें तो कंसोलिडेशन डाटा में भी अर्निंग पर शेयर इस बार का जो आया है उसमें नेगेटिव में है, जबकि पिछले क्वार्टर में यह पॉजिटिव में था। और पिछले साल के क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें क्वार्टर 4 के तो 0.07 था। यानी कि अगर ओवरऑल बात करें तो इस बार जो क्वार्टरली रिजल्ट निकल कर सामने आ रहे हैं उसमें कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ है, लॉस हुआ है, जो कि एक काफ़ी निगेटिव बात है। और अगर इस हिसाब से देखें तो शेयर प्राइस अब फिलहाल ऊपर जाता हुआ नजर नहीं आएगा, थोड़ी सी उसमें गिरावट बनी रहेगी। हालांकि क्वार्टरली रिजल्ट देखिए 3-3 माह पर आते रहते हैं, इसलिए कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं। अगले बार अगर जो क्वार्टरली रिजल्ट आएगा हो सकता है इससे बेहतर हो। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी में बने हुए हैं तो आपको कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। लेकिन चूंकि पेनी स्टॉक है तो फिर भी सावधान रहने की ज़रूरत है। अगर आपका थोड़ा बहुत भी प्रॉफिट होता है तो आप ज़रूर प्रॉफिट बुक करते रहिए और कभी भी इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप हमसे कमेंट में जरूर पूछिए। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।